नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को एक एक करके। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बिल को जल्दी से दबा दें ताकि आने वाले सभी latest news की जानकारी मिलती रहे। कोरोना के बेकाबू हालात को देखते हुए PM modi ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ की बैठक। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ कोरोना के हालात से निपटने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए समीक्षा बैठक की। इसमें कोरोना के बढ़ते मामलों की रोकथाम को लेकर चर्चा की गई। PM modi ने कहा कि महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, पंजाब, मध्य प्रदेश, गुजरात और अन्य राज्यों ने पहली लहर के शिखर को पार कर लिया है। इसके बाद उन्होंने कहा कि कुछ अन्य राज्य भी इस ओर तेजी से बढ़ रहे हैं। यह हम सभी के लिए चिंताजनक और गंभीर चिंता का विषय है। कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए फिर से युद्ध स्तर पर काम करना जरूरी है। तमाम चुनौतियों के बाद भी हमारे पास पहले की अपेक्षा में बेहतर अनुभव और संसाधन है और वैक्सीन भी हमारे पास है। PM modi ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ मीटिंग में कहा कि आज हम जितनी ज़्यादा वैक्सीनेशन करते हैं, इससे ज़्यादा हमें टेस्टिंग पर बल देने की ज़रूरत है। इसके बाद उन्होंने कहा कि टेस्टिंग और ट्रैकिंग की बहुत बड़ी भूमिका है। टेस्टिंग को हमें हल्के में नहीं लेना है। चीनी मिलों की हालात खराब होने से किसानों की बढ़ी चिंता। चीनी मिलों पर अब तक तेईस हजार करोड़ रुपए का बकाया। जी हां, आपको बता दें कि देश में कोरोना संक्रमण का खतरा बढ़ने से चीनी उद्योग की हालात और बिगड़ गई हैं, क्योंकि गर्मियों में चीनी की जो मांग आमतौर पर बढ़ जाती है, उस पर लॉकडाउन जैसे कड़े कदम से प्रभाव पड़ने की आशंका है। घरेलू मांग पर असर पड़ने की सूरत में पहले से ही नकदी के भाव में जूझ रहे चीनी उद्योग का संकट और गहरा हो सकता है। उधर गन्ना किसानों का चीनी मिलों पर बकाया अब तक तेईस हजार करोड़ रुपए हो गया है। देश में सहकारी चीनी मिलों का संगठन national federation of cooperative sugar factories के प्रबंध निदेशक प्रकाश नाइकनवरे ने कहा कि चीनी उद्योग के पास नकदी की कमी के कारण गन्ने का बकाया और बढ़ सकता है। अगर बकाया पच्चीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया तो यह उद्योग के लिए काफी खराब स्थिति होगी। प्रकाश नाइकनवरे ने आईएनएस से खास बातचीत के दौरान बताया कि पिछले साल लॉकडाउन के दौरान होटल, रेस्तरां, कैंटीन सेगमेंट की मांग नहीं होने के चलते अप्रैल, मई और जून के दौरान चीनी की घरेलू खपत करीब 10 लाख टन घट गई थी। उन्होंने कहा कि कोरोना का कहर जिस प्रकार से दोबारा गहराता जा रहा है, उससे स्थिति कमोबेश वैसी पैदा होने के आसार दिख रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर गर्मियों की चीनी की मांग प्रभावित हुई तो उद्योग का संकट और बढ़ सकता है।
चुनाव आयोग पर भड़की ममता, पूछा नरेंद्र मोदी के खिलाफ कितनी शिकायत दर्ज की। जी हां, आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल की सियासत में वार पलटवार का दौर जारी है। मुस्लिम मतदाताओं को एकजुट होने की अपील पर ममता बनर्जी को चुनाव आयोग की तरफ से नोटिस मिला था, जिस पर दीदी बिखर गई और उन्होंने दामजूर में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए निर्वाचन चुनाव आयोग को आड़े हाथों लिया। साथ ही सवाल पूछा कि अब तक नरेंद्र मोदी के खिलाफ कितनी शिकायत दर्ज की। दामजूर में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि मेरे खिलाफ 10 कारण बताओ, नोटिस जारी हो जाए तो भी इसके शायद कोई मायने हो। मैं हर किसी से एकजुट होकर मतदान करने के लिए कह रही हूँ, न कि किसी को बांटने की कोशिश कर रही हूँ। अब तक नरेंद्र मोदी के खिलाफ कितनी शिकायत दर्ज हुई वह तो रोजाना हिंदू मुस्लिम करते हैं। इसके बाद ममता बनर्जी ने अपने भाषण के दौरान चुनाव आयोग के साथ साथ भाजपा नेताओं को भी निशाने पर लिया। उन्होंने कहा कि नंदीग्राम के मुस्लिमों को पाकिस्तानी कहने वाले लोगों के खिलाफ अब तक कितनी शिकायतें दर्ज हुई, क्या वे शर्मिंदा नहीं हैं? वे मेरे खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। मैं हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई के अलावा जनजातियों के भी साथ हूँ। छत्तीसगढ़ के बीजापुर हमले में नक्सलियों के चंगुल से आजाद हुए सीआरपीएफ के जवान राकेश्वर सिंह मनहास। जी हां, आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के बीजापुर में बीते शनिवार यानी 3 अप्रैल को सुरक्षा बलों पर हुए नक्सली हमले में 22 जवान शहीद हो गए थे, जबकि 32 घायल हैं। इस हमले में नक्सलियों ने सीआरपीएफ जवान राकेश्वर सिंह मनहास को भी अगवा कर लिया था। अब राहत भरी खबर आ रही है कि नक्सलियों ने सीआरपीएफ के जवान राकेश्वर सिंह मनहास को आजाद कर दिया है। गुरुवार को छत्तीसगढ़ सरकार ने कहा कि शनिवार को हुए घातक मुठभेड़ के बाद नक्सलियों द्वारा अपहरण सीआरपीएफ जवान को रिहा कर दिया गया है। बता दें कि मुठभेड़ के बाद राकेश्वर सिंह मनहास के बारे में माओवादियों ने दावा किया था कि वे उनके कब्जे में हैं। इसके बाद आपको बता दें कि माओवादियों के चंगुल में 100 से अधिक घंटे बिताने के बाद सीआरपीएफ जवान राकेश्वर सिंह मनहास की रिहाई से उनके परिवार में खुशी की लहर है। राकेश्वर सिंह की आज़ादी की खबर सुनकर उनकी पत्नी मीनू ने कहा कि आज मेरे जीवन का सबसे बड़ा खुशी का दिन है। मैं हमेशा उनकी वापसी को लेकर आशान्वित रही। मैं सरकार को धन्यवाद देती हूँ। बिहार में 11 अप्रैल तक स्कूल कॉलेज बंद करने को लेकर शिक्षण संस्थान के संचालकों ने निकाला विरोध मार्च। जी हां, आपको बता दें कि बिहार सरकार की ओर से 11 अप्रैल तक सूबे में सभी शिक्षण संस्थानों को बंद करने के आदेश के विरोध में बिहटा में private school association of Bihar ने विरोध मार्च निकाला। मार्च के दौरान सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। इसके बाद स्कूलों के संचालकों और शिक्षकों ने बैठक कर 12 अप्रैल से स्कूल खोलने का निर्णय लिया। स्कूल के संचालकों का कहना था कि इस गलत नीतियों से स्पष्ट होता है कि सरकार को शिक्षा से कोई लेना देना नहीं है। इसके बाद उनका कहना है कि उनको केवल मॉल बाजार के अलावा बड़े-बड़े संस्थान जैसे माल फैक्ट्रियां जरूरी हैं। बच्चों के भविष्य की कोई सरकार को चिंता नहीं है। यहाँ तक कि चुनाव में लाखों लोग देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस पर कोई सरकार बोलने को तैयार नहीं है। केवल शिक्षा संस्थान पर ही उनकी नज़र बनी रहती है। ऐसे में हम सभी 12 तारीख से हर हाल में स्कूल खोलेंगे।
महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की याचिका खारिज, सुप्रीम कोर्ट ने कहा आरोप गंभीर, जांच होनी चाहिए। जी हां, आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार और राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की ओर से दाखिल याचिका को गुरुवार को सर्वोच्च न्यायालय ने खारिज कर दिया। यह याचिका बॉम्बे हाई कोर्ट के न्यायालय के 5 अप्रैल को दिए गए उस फैसले के खिलाफ दायर की गई थी, जिसमें अदालत ने देशमुख के खिलाफ प्राथमिकी जांच का आदेश जारी कर दिया था। अदालत ने यह आदेश मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह की ओर से देशमुख पर लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों पर दिया था। मामले की सुनवाई के दौरान सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश एस के कौल ने कहा कि अनिल देशमुख पर लगाए गए आरोप गंभीर हैं। गृह मंत्री और पुलिस कमिश्नर इसमें शामिल हैं। ये दोनों करीबी से एक साथ काम करते रहे जब तक दोनों की राह अलग नहीं हो गई और इनके पास प्रतिष्ठित पद था। उन्होंने सवाल किया कि तब क्या सीबीआई की जांच करानी चाहिए या नहीं। उन्होंने कहा कि आरोपों की प्रवृत्ति और इसमें शामिल लोगों की स्वतंत्रता से जांच करनी चाहिए। जम्मू कश्मीर के डिटेंशन सेंटर में रखे गए रोहिंग्यों को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सरकार कानूनी प्रक्रिया का पालन करें। जी हां, आपको बता दें कि रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर देश भर में लंबे वक्त से सियासत जारी है, लेकिन अभी तक उस पर कोई ठोस फैसला नहीं हो पाया। बड़ी संख्या में रोहिंग्या मुसलमानों को जम्मू के एक डिटेंशन सेंटर में रखा गया था, जिसको म्यांमार वापस भेजने की प्रक्रिया चल रही थी। तभी यह मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया, जहां गुरुवार को एक अहम फैसला आया। अब इसी आधार पर सरकार को रोहिंग्यों पर आगे की कार्रवाई करनी पड़ेगी। दरअसल समीमुल्लाह नाम के एक शख्स ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। उन्होंने बताया था कि जम्मू में करीब 170 रोहिंग्यों को कैंप में रखा गया है और साथ ही उनको म्यांमार वापस भेजने की कोशिश की जा रही है। याचिकाकर्ता ने इस याचिका की मदद से उनकी रिहाई की मांग की और वहीं उनके वकील प्रशांत भूषण ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ने इस मामले में एक फैसला दिया था, जिसके बाद रोहिंग्या मुसलमानों को म्यांमार में खतरा है, ऐसे में उनको वहां पर भेजना गलत है। अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को कानूनी प्रक्रिया पालन करने का आदेश जारी किया है। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दी गई जानकारी से अगर आप संतुष्ट है अथवा नहीं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जय हिंद।